नमस्कार दोस्तो एडवान्स मेकैनिक में आपका फिर स्वागत है दोस्तो हम आज आपको बताएंगे कि टीविएस एंड टॉर्क में बेल्ट कैसे डालते हैं दोस्तो यह देख सकते हैं यह एंड टॉर्क है टीविएस की इसकी बेल्ट टूट गई थी कस्कुमर काफी परिसान हो गए थे उनको बेल्ट नहीं मिल रही थी दोस्तो यह लोकल बेल्ट बनी ही नहीं है यह औरिजिनल बेल्ट है आप देख सकते हैं बहुत अच्छी और शांदार बेल्ट है यह इसकी हम फिटिंग बताते हैं आपको वट्सप पे हमारे मेसेज आया था कि एंड टॉर्क के बारे में बेल्ट की फिटिंग बताएं यह दोस्तो इसको ऐसे रखके और ऐसे ही पूली को दबाना होता है उस तक यह देखिए यह फिट हो गया यह हो गया यह देख सकते हैं आप होता है मैंगनेट की साइड इस साइड इसका ना सेल्प होता है ना सेल्प का पिनियन होता है कि यह देखिए यह फूलर को यहां पता लीजिए यहां पर कि अधर दिखाँ कि पाता है जस कि वहां होता है कि वहां गब दूबार की अजने एक चाहाँ पर दो देखिए पूरी हालात में है यह तूट गया था गाड़ी कितने 1000 km चल चुकी है कम से कम नी तो दोस्तों यह 22,000 चल गी है इसका बहुत जरूरी होता है द्यान अखना होता है बहुत आसान और सिंपल तरीका है अंटॉर्प का बैल डालना यह हमने फिल्टर कवर के दो बॉल्ट खोले होंगे हैं यह वाले यह देख सकते हैं आप यह भी खुलना होता है आपिर भी है झाल पाइण मलना है, हम यह किन खिल दोरी और वाल है हमेले टोघ कर दूर्चीन खिल्ड़त सिंपलनी दो1ी डोँर बंड़त खिला का झाल झाल, जान बुल खिले हैं, तो दो गवर्म lebihत तोंगे dośćैं और बहुत अच्छा प्रफॉमेंच है इस बेल्ट का